दोस्तों, आज हम जिस विषय में बात करने वाले हैं वो देखने सुनने में बड़ा ही चमत्कारिक सा लगता है। ये टॉपिक है one shot therapy of erectile dysfunction. मतलब ऐसा हम कुछ कर सकते हैं कि एक बार शॉट कुछ करें और वो Erectile Dysfunction ठीक हो जाए। अब सवाल ये है कि ये क्या चीज़ है? दोस्तों, ये चीज़ है जिसको बोलते हैं Intrapenile Injection. माने आपके लिंग के अंदर कुछ इंजेक्शन दिए जाते हैं जिससे कि आपका Erectile Dysfunction ठीक हो जाता है। दोस्तों, इसमें कोई चौंकने की बात नहीं है, ये कोई इलाज आज का नहीं है। ये आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी कि जो टैबलेट आप लोग आमतौर पर खाते हैं, विगोरा या वियाग्रा, ये उससे बहुत पहले की बात है। 1977, 1977 में एक ऑपरेशन किया जा रहा था पेनिस का, शंट डाला जा रहा था, जिसके दौरान एक केमिकल पेपावरिन इसको पेनिस में लगाया गया। तो ये बाई चांस डॉक्टर्स ने देखा कि उससे इरेक्शन हो गया। याद रखिए, उस टाइम तक इरेक्शन को ठीक करने की कोई दवा मौजूद नहीं थी। तो ये पहली बार ऐसा देखा गया कि किसी दवा से इरेक्शन की प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है। लेकिन जैसा कि आमतौर पर होता है, इस बात का, इस बात को साइंटिफिक कम्युनिटी यानी उनके दूसरे साथियों ने बिल्कुल इस बात पे ध्यान नहीं दिया, किसी ने नहीं माना। परंतु उसके बाद क्या हुआ, 1983, 1983 में दोस्तों एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी लास वेगास यूएसए में। तो एक बहुत ही मशहूर और बड़े ही साइंटिस्ट थे doctor जीएस ब्रिंडले। उन्होंने एक बड़ा ही अजूबा किया, ऐसा अजूबा आज तक हिस्ट्री में नहीं हुआ। उन्होंने क्या किया कि वो कॉन्फ्रेंस में ऐसे खड़े थे और आप यकीन करिए उन्होंने अपनी पैंट उतार के नीचे कर दी और पब्लिक को दिखाया, देखिए मैंने ये इंजेक्शन पपावरिन अपने पेनिस में लिया था और मुझे अब इरेक्शन हो रहा है। लोगों ने तालियां बजाकर इसका स्वागत किया और लोग हैरान रह गए, क्योंकि उस वक्त तक ये चीज़ बहुत बड़ा अजूबा था। उसके बाद 1983 के बाद सब लोगों ने ये मान लिया कि जो ये मेडिसिन पेपावरिन है, इससे आप Erectile Dysfunction का उपचार कर सकते हैं और इसके ऊपर काफ़ी रिसर्च भी होने लगी। तो ये बात बिल्कुल एस्टेब्लिश हो गई, ये एक, एक स्थापित बात हो गई कि पेपावरिन से आप Erectile Dysfunction का उपचार कर सकते हैं। उसके बाद दूसरे मॉलिक्यूल्स जैसे प्रोस्टाग्लैंडिन, क्लोरप्रोमाजिन, फेंटोलामीन वगैरह वगैरह अनेक मॉलिक्यूल्स का रिसर्च हुई जो भी ये पाए गए कि Erectile Dysfunction के उपचार में इनका फ़ायदा हो सकता है। ये देखिए, प्रोस्टाग्लैंडिन, क्लोरप्रोमाजिन, फेंटोलामिन, इनसे इसका उपचार किया गया। अब देखिए, आमतौर पर ये सब तरह की परिस्थितियों में इस्तेमाल किया जा सकता है, सब लोगों की Erectile Dysfunction के उपचार में इसका फ़ायदा हो सकता है। सिर्फ एक कंडीशन ऐसी है जिसके अंदर हम पेनिस में इंजेक्शन देने से परहेज करते हैं, जिसको हम बोलते हैं पेरोनीज डिजीज़। पेरोनीज डिजीज़ का अर्थ ये होता है कि आपके पेनिस में कहीं पर कोई फाइब्रोसिस या कोई ऐसा थक्का बन जाता है कि वो एरिया कॉन्ट्रैक्ट होके, जैसे ये आप देख रहे हैं, आपका पेनिस टेढ़ा हो जाता है। देखिए, ये पेरोनीज डिजीज़ का पेरोनीज डिजीज़ का एक पेनिस है। जैसा आप ये देख रहे हैं, ये एक थक्का ऊपर बना हुआ है जिसकी वजह से पेनिस जो है ऊपर की तरफ ऐसे मुड़ा हुआ है। इसको बोलते हैं पेरोनीज डिजीज़। ये जो है, इसके अंदर हम Intrapenile Injection नहीं देते। मैं आपको आगे बताऊंगा क्यों नहीं देते हैं। बाकी सभी कंडीशंस में Intrapenile Injection का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। आजकल उसके बाद धीरे धीरे रिसर्च होने के बाद जो लेटेस्ट है वो ये है कि हम मरीज़ों को घर ले जाने के लिए इंजेक्शंस प्रोवाइड कर देते हैं, दे देते हैं, और वो सेक्स करने से पहले स्वयं अपने पेनिस में इंजेक्शन लगा सकते हैं, ताकि वो उनको किसी दवाई पर निर्भर नहीं रहना पड़े। जब उनको सेक्स करना है तब वो इस्तेमाल कर लें, अगर सेक्स नहीं करना है तो लगाने की आवश्यकता नहीं है। तो ये सब प्रोसेस कैसे होता है, हम थोड़ी सी उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपके जो ट्रीटिंग doctor हैं वो ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि आपके लिए कितनी डोज की, कितनी मात्रा की रिक्वायरमेंट है, कितने डोज से आपको इरेक्शन हो जाता है। तो वो क्या करेंगे, धीरे धीरे कम डोज से शुरू करेंगे, धीरे धीरे बढ़ाएंगे, और जहाँ पे उनको ये मिला कि इतनी डोज से आपको इरेक्शन हो जाता है वो आपकी रिक्वायरमेंट है। आमतौर पर दूसरी बात, सिंगल मॉलिक्यूल आमतौर पर सबसे सेफेस्ट होता है प्रोस्टाग्लैंडिन या पेपावरिन या मिक्सचर, वो यूज़ किया जाता है प्रोस्टाग्लैंडिन या पेपावरिन, सिंगल मॉलिक्यूल ट्राई किया जाता है। अगर उसका असर नहीं हो तो मिक्सचर बना के दो या तीन मॉलिक्यूल्स को मिक्सचर करके फिर उसका ट्राई किया जाता है, और जिससे भी आपको सबसे अच्छा इरेक्शन हो वो दवा आपको इंजेक्शन में डालकर आपके घर ले जाने के लिए दे दी जाती है।
जितनी मात्रा से आपको इरेक्शन हो जाता है उतनी ही डोज, ये देखिए ऐसे इंजेक्शन होते हैं, Intrapenile Injection. ये सिरिंज जो आप देख रहे हैं, ये सिरिंज डायबिटीज़ के ट्रीटमेंट के लिए, शुगर के ट्रीटमेंट के लिए भी इस्तेमाल होती है। इसका नाम ही इंसुलिन सिरिंज है। इसके अंदर वो डोज डाल के दे देते हैं और इसको आप रूम टेम्परेचर पर आमतौर पर घर में स्टोर कर सकते हैं। ये आप खुद भी ले सकते हैं और अपने जीवन साथी, अगर आप खुद नहीं ले पा रहे हैं तो अपने जीवन साथी को कह सकते हैं जो आपको इंजेक्शन दे सकता है। कई बार क्या होता है, जैसा इसमें देख रहे हैं, आपका पेट बहुत आगे आया हुआ है और आप चाहकर भी अपने पेनिस को देख नहीं पाते नीचे ऐसे, या इवन लेट के भी आप देख नहीं पाते हैं, तो फिर ऐसी अवस्था में आपको अपने जीवन साथी को कहकर अपने पेनिस में इंजेक्शन लेना पड़ेगा। तो जैसा मैंने आपको बताया कि आप इंजेक्शन को रूम टेम्परेचर पर रख सकते हैं, फ्रिज में रखने की आपको आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात जो आपको याद रखने की है कि इसे हफ्ते में केवल तीन बार से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, एक दिन छोड़कर इस्तेमाल करना चाहिए, लगातार इसका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। एक बार में एक ही इंजेक्शन लेना चाहिए, एक से ज़्यादा इंजेक्शन लेना आपके लिए खतरनाक हो सकता है। तो जो doctor ने आपको डोज बना के दी है वो एक बार में एक इस्तेमाल करें। आपको ये सब करने से पहले doctor से इसकी जो पॉसिबल complications हैं, जो जटिलताएं हो सकती हैं, उसके बारे में जानकारी हासिल कर लेनी चाहिए और उन जटिलताओं से कैसे निपटें इसकी पूरी जानकारी आप ले लीजिए। मैं आगे भी बताऊंगा और ये इतनी इम्पोर्टेंट बात है इसलिए यहाँ भी बता रहा हूँ कि यदि आपका erection चार घंटे से ज़्यादा रहे और साथ में आपको दर्द भी हो, पेन भी हो, तो आपको बिना देर किए अपने ट्रीटिंग doctor से फ़ोन पर बात करनी चाहिए। आपको जैसा वो कहते हैं वैसा आपको करना चाहिए। हो सकता है आपको उनके पास जाने की आवश्यकता हो और उस कंडीशन को रिलीव करने के लिए, उससे छुटकारा पाने के लिए आपको कुछ ट्रीटमेंट होता है वो लेना पड़े। हम ये भी कहते हैं कि यदि साढ़े तीन घंटे तक आपका erection रहता है और वो लूज़ नहीं हो रहा है, सॉफ्ट नहीं हो रहा है, तो एक फर्स्ट एड होता है वो आप ट्राई कर सकते हैं। फर्स्ट एड क्या होता है, यदि आप आइस के क्यूब्स, बर्फ़ के टुकड़े, आप वो अपने पेनिस पे लगा सकते हैं, या सीढ़ियाँ, दो तीन मंजिल सीढ़ियाँ ऊपर नीचे चढ़ के फटाफट देख सकते हैं। कई लोगों का थोड़ा एक्सरसाइज करने से ये जो हार्डनेस होती है, प्रोलॉन्ग्ड हार्डनेस लंबे समय तक, ये ठीक हो जाती है। यदि ठीक नहीं हो रहा है तो आपके पास कोई चारा नहीं है, आपको तुरंत doctor से मिलना चाहिए। अब मैं इतनी बातें कर रहा हूँ Intrapenile Injection के बारे में, तो क्या ये कोई जादू है? क्या ये सब पे इफेक्ट करता है, सबको फ़ायदा देता है? नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं होता है।
ये जो पेपावरिन है ये इकसठ प्रतिशत केसेस में फ़ायदा करता है, इकसठ प्रतिशत। चालीस प्रतिशत में इसका असर नहीं होता है। यदि असर नहीं होगा तो हम दूसरे तरीके निकालेंगे, दवाइयाँ साथ में देंगे, दवाई को बदलेंगे, मिक्सचर बनाएंगे, और तरीके बहुत सारे होते हैं, लेकिन इकसठ प्रतिशत में। पेपावरिन और फेंटोलामीन का कॉम्बिनेशन जो है 68.5 परसेंट लोगों में, और जो प्रोस्टाग्लैंडिन है ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है, 72.6 परसेंट केसेस में ये इफेक्टिव होता है। जो डोजेज हम इस्तेमाल करते हैं पेपावरिन की है 3210 मिलीग्राम, बाईमिक्स के अंदर जो पेपावरिन और फेंटोलामिन है ये 15 मिलीग्राम और सवा मिलीग्राम का कॉम्बिनेशन मिक्सचर बनाया होता है। कैबरजेक्ट की डोज होती है 5 टू 40 माइक्रोग्राम। दोस्तों ये माइक्रोग्राम में होती है। और ये देखिए यहाँ इनमें से पेपावरिन इंडिया में अवेलेबल है, भारत में मिलता है। फेंटोलामिन इंपोर्टेड ड्रग है, ये आसानी से नहीं मिलती। कैबरजेक्ट ये भी इतनी आसानी से नहीं मिलती है, इम्पोर्टेड है, आपको कुछ एक जो अच्छे केमिस्ट हैं उनके पास मिल सकता है, तो बट इंडिया में अवेलेबल है। इसके अतिरिक्त हम ट्राइमिक्स भी बना सकते हैं जिसमें तीन दवाइयाँ होती हैं, कौन कौन सी? पेपावरिन, फेंटोलामिन और आपके साथ पेपर ये कैबरजेक्ट। ये तीन दवाइयों को हम मिक्सचर कर सकते हैं। जो जाहिर सी बात है जो ट्राइमिक्स है तीन दवाइयों वाला वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। लेकिन जो प्रियापिज्म जो या प्रोलॉन्ग्ड इरेक्शन, लंबे समय तक जो कॉम्प्लिकेशन जो तकलीफ है उसके चांसेस ट्राइमिक्स से सबसे ज़्यादा होते हैं। लेकिन जो प्रोस्टाग्लैंडिन यानी कैबरजेक्ट है ये देखा गया है कि 90 प्रतिशत बार जब उसको इस्तेमाल किया गया तो सक्सेसफुली कामयाबी से इंटरकोर्स भी हो गया, तो ये काफ़ी बार इफ़ेक्टिव रहती है। अब जाहिर सी बात है आपके हाथ में इंजेक्शन है, आप पेनिस पे इंजेक्शन लगाना चाहते हैं तो ये एक डराने वाली चीज़ है। हर आदमी, अधिकतर लोग इससे डरेंगे कि भाई मेरा ये सबसे सेंसिटिव अंग है तो इसमें कितना दर्द होगा। तो देखिए ये दर्द ना के बराबर होता है। ये देखिए ये दोस्तों ये जो नीडल है ये इकतीस गॉज, थर्टी वन गॉज की है और इससे जो दर्द है वो एक मच्छर काटने से ज़्यादा नहीं होता। तो आमतौर पर लोग, लोगों को इसको सहने में कोई मुश्किल नहीं आती। अब हम बात करेंगे कि आप जब घर में हैं तो आपको एग्जैक्टली कैसे इसको लगाना चाहिए। सबसे पहले एक इंजेक्शन अपने पैक में से निकालें फिर आप बिस्तर पर पीछे टेक लगाकर ऐसे सीधे पैर करके लेट जाएं और अपना अंडरगारमेंट्स को निकाल दीजिए, पैंट्स को नीचे कर लीजिए, अंडरवियर उतार दीजिए। इसके अतिरिक्त ऐसा भी कर सकते हैं, कई लोग खड़े होके लेने में कंफर्टेबल होते हैं या आप चेयर पे भी बैठ सकते हैं। मेन चीज़ ये है कि जो आपका पेनिस है वो आपकी रीच में होना चाहिए, आप उसको ठीक से पकड़ सकें ताकि आप इंजेक्शन लगा पाएँ। दूसरा बात यह है, फिर आपको थोड़ा सा आपको स्पिरिट स्वैब, स्पिरिट आपको लेना है और आपके पेनिस जिस साइड में आप इंजेक्शन लगाना चाहते हैं उस एरिया को स्पिरिट से साफ कर लीजिए। और आप क्या करेंगे, जैसे ये पेनिस है तो पेनिस का जो आगे का हिस्सा है उसको ऐसे करके पकड़ लीजिए, ऐसे करके, और उसको थोड़ा सा ऐसे खींचना है ताकि वो लूज़ नहीं रहे, ठीक से थोड़ा स्ट्रेट हो जाए। दोस्तों यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बताने की कोशिश की है, ये जैसे इस तरह से पेशाब का रास्ता होता है। अगर आप लेटे हुए हैं तो पेशाब का रास्ता आपकी टांगों के समानांतर होना चाहिए या ज़मीन से परपेंडिकुलर होना चाहिए। ये इसकी करेक्ट पोजीशन है। इसको ऐसे या ऐसे नहीं रखना है, ऐसे रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद ऐसा करने के बाद आपको इंजेक्शन को जैसे पेन को पकड़ते हैं वैसे पकड़ना है। पेन को जैसे पकड़ते हैं उस तरह से पेन पोजीशन में उस तरह से पकड़ते हैं। ये देखिए ऐसे पकड़ा। उसके बाद आपको क्या करना है, ये इसको ऐसे मुंह में लेना है, इसको खोल देना है, ठीक है, ऐसे इसको खोल देना है। खोलने के बाद ये देखिए, ये पेनिस आपका एक तरह से क्लॉक की तरह है, जैसे घड़ी होती है। सबसे ऊपर है ट्वेल्व ओ क्लॉक बारह, नीचे है छः, यहाँ पे तीन, यहाँ पे तीन, यहाँ पे है नाइन ओ क्लॉक जो नौ बजते हैं। तो ये अलग अलग पोजीशंस हैं। आपको समझने की बात है कहाँ लगाना है ये। आपको एक तो ऊपर नहीं लगाना, यहाँ पे नहीं लगाना है, नो, एक बिल्कुल नीचे नहीं लगाना, क्योंकि यहाँ पे आपका पेशाब का रास्ता है, इसको टच नहीं करना है। ऊपर यहाँ पे आपकी नर्व्स होती हैं और आर्टरी होती है, इसको टच नहीं करना है, आपको साइड में लगाना है। यहाँ पे, यहाँ पे जो थ्री ओ क्लॉक और टू ओ क्लॉक पोजीशन है, उधर से नाइन ओ क्लॉक या टेन ओ क्लॉक पोजीशन, इस पे आपको इंजेक्शन लगाना है। आई थिंक आपको समझ में आ गया। ये देखिए इस पिक्चर में भी आपको यही बात दिखाई गई है कि देखिए आप टू ओ क्लॉक पोजीशन में यहाँ पे या टेन ओ क्लॉक पे राइट में लगाते हैं या लेफ्ट में लगाते हैं, ये उस पर निर्भर करता है। वहाँ पे आपको इंजेक्शन लगाना है। यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि कैसे इंजेक्शन लगाया जा रहा है। तो आपने ऐसे इंजेक्शन पकड़ा हुआ है, आपको जो ये नीडल है उसे पेनिस से बिल्कुल परपेंडिकुलर रखना है। देखिए ऐसे नहीं रखना है, ऐसे नहीं रखना है, ऐसे रखना है, परपेंडिकुलर 90 डिग्री के कोण पे। आपको मैं दिखाता हूँ, देखिए इसके अंदर बिल्कुल साफ दिखाया गया, 90 डिग्री के एंगल पे रखना है और इसे सीधा अंदर घुसा देना है, थोड़ा सा प्रेशर लगाना है ताकि ये सीधा जो है, देखिए यहाँ पे दिखा रहे हैं कि ये कार्पो, जो हमने थोड़ी देर पहले बात की थी कार्पोरा कवर्नोजा, उसके अंदर इस दवा को जाना होता है। ठीक है, ये ऐसे आपने कर दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको ऐसे दो उंगलियों से पकड़ के आपकी जो इंडेक्स फिंगर है उससे आपको, इसको मान लेते हैं कि थोड़ा पीछे है, इसमें दवा है, तो इसको ऐसे पकड़ के इस उंगली से इसको ऐसे करके दबा देना है। ठीक है, तो दवाई अंदर गई, उसके बाद इसको निकाल लेना है और उंगली से इसको दबा देना है। करीब 10 सेकंड तक आप इसको दबा के रखेंगे और फिर इसको छोड़ दीजिए और इसको भूल जाइए, अपनी नॉर्मल सेक्सुअल एक्टिविटी को आगे आपको स्टार्ट कर देना है। इसमें जो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि ये केवल आपकी शुरुआत है, आपको लेकिन फोर प्ले करना इसमें बहुत ज़रूरी है। फोर प्ले के बिना इसका अच्छा असर नहीं होता। अब हम बात करते हैं कि इतनी अच्छी चीज़ है, इतनी इफ़ेक्टिव है, क्या इसकी कोई complications भी हो सकती हैं, कुछ गड़बड़ भी हो सकती है? हाँ दोस्तों, इसमें गड़बड़ भी हो सकती है। गड़बड़ ये हो सकती है, सबसे पहले तो पेन, दर्द, जो सबसे कॉमन है, लोग इससे डरते हैं, तो क्या इससे दर्द हो सकता है? मैंने पहले आपको जैसे कहा, जैसे मच्छर काटता है वैसा दर्द है। लेकिन जो कैवरजेक्ट है, कभी-कभी जब वो यूज़ करते हैं तो थोड़ी एक बर्निंग सेंसेशन या थोड़ी सी जलन सी महसूस होती है, लेकिन वो इतनी कम होती है कि लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, कोई दिक्कत इतनी ज़्यादा नहीं आती। दूसरा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है कि आपने उसको ठीक से नहीं लिया। कई बार मेरे पास लोग आते हैं, बताते हैं कि जी हमने इंजेक्शन लिया था लेकिन कोई असर नहीं हुआ। उसका कारण दोस्तों ये होता है कि आपने इंजेक्शन को ठीक से नहीं लिया। जैसे आपका जो नीडल है या तो ऐसे है या ऐसे है, तो क्या होगा, वो अंदर ठीक से नहीं जाएगी। जब अंदर नहीं जाएगी तो उसका असर भी नहीं होगा। तो इसलिए यदि आपने ठीक से नहीं लिया तो क्या होएगा, वहाँ पे थोड़ी सी ब्लीडिंग हो जाएगी और एक ऐसा थक्का सा जम जाएगा या स्वेलिंग हो जाएगी। तो ये एक कॉम्प्लिकेशन हो सकती है आपके गलत ढंग से इंजेक्शन लेने से। हो सकता है कि इसलिए वहाँ पे एक नोड्यूल या एक छोटा सा एक दाना सा बन जाए जो आपको फील हो और थोड़ा सा दर्द करे, लेकिन आम तौर पर ऐसी कोई चीज़ बनती है तो अपने आप ठीक हो जाती है, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं होती है। कभी-कभी स्कारिंग हो जाती है, जैसे चोट लगने के बाद थोड़ा सा स्कारिंग वहाँ पे कुछ निशान सा बन जाता है, तो स्कारिंग हो जाती है। और इसलिए हमेशा ये चीज़ याद रखिए कि जो इंजेक्शन साइट है, तो आपको जैसे मैंने समझाया है, आपने राइट साइड में लिया है, अगली बार जब लगाएं तो अपने पेनिस को अपने राइट हैंड से पकड़ें और ऐसे राइट हैंड से पकड़ें पेनिस को और उसको लगाने के लिए लेफ्ट साइड में लगाएं, अगली बार फिर लगाएं, फिर राइट साइड में लगाएं। तो इंजेक्शन साइट हर बार आप बदलते रहिए, एक ही जगह पर इंजेक्शन बार बार मत लगाइए। जो सबसे सीरियस कॉम्प्लिकेशन है जिससे वास्तव में प्रॉब्लम हो सकती है, उसको कहते हैं प्रोलॉन्ग्ड इरेक्शन, प्रियापिज्म। यानी इसके अंदर क्या होता है कि जब आप इंजेक्शन लेते हैं तो आमतौर पर पाँच से पंद्रह मिनट में इरेक्शन हो जाता है, लेकिन वो इरेक्शन समय बीतता जाता है लेकिन इरेक्शन जाता ही नहीं है, जाने का नाम नहीं लेता है। नॉर्मल समय से ज़्यादा समय तक वो आपके रहता है और फिर कुछ समय में आपको अपने पेनिस में दर्द महसूस होने लग जाता है। तो दोस्तों, अगर ऐसा आपको लगता है तो फिर आपको क्या करना चाहिए और आगे क्या करते हैं, ये बड़ी एक खतरनाक कंडीशन है। अगर ऐसा हो और आप अगर उसको नज़रअंदाज करते हैं तो आपको परमानेंट Erectile Dysfunction हो सकता है, आपके पेनिस में इसका काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो इसलिए यदि अगर ऐसा है तो अपने doctor से तुरंत बात करनी चाहिए। जैसा मैंने पहले आपको बताया है कि यदि ऐसा हो तो सबसे पहले फर्स्ट एड करिए, आइस का और थोड़ी एक्सरसाइज। यदि ठीक नहीं होता है तो doctor से बात करना होगा। तो मैंने बताया प्रियापिज्म क्या है, painful and prolonged erection for more than four hours, चार घंटे से ज़्यादा इरेक्शन भी रहता है और इसमें दर्द होता है। क्योंकि दर्द क्यों होता है? क्योंकि पेनिस के अंदर बिना ऑक्सीजन वाला खून इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से आपको दर्द होता है। ये कितने लोगों में होता है? पेपावरिन यूज करने वाले सात पॉइंट छः परसेंट लोगों में प्रियापिज्म होता है। बाईमिक्स यानी दो दवाइयाँ इकट्ठा करके जो यूज़ करते हैं उनमें सेवन पॉइंट एट परसेंट लोगों में आपको प्रियापिज्म देखने को मिलता है। परंतु कैबरजेक्ट या प्रोस्टाग्लैंडिन सबसे सेफ है, इसके अंदर एक परसेंट से भी कम लोगों में प्रियापिज्म देखा जाता है। तो यूज़ करने के लिए आमतौर पर हम जो घर में देते हैं वो ज़्यादा प्रेफर करते हैं जो कैबरजेक्ट देते हैं, ताकि प्रियापिज्म के चांसेस सबसे कम हों। प्रियापिज्म को समय रहते ठीक करना बहुत ज़रूरी है। यदि ऐसा ना किया जाए तो आपके लिए काफ़ी नुकसानदेह सिद्ध हो सकता है। तो ये सब बातें थी दोस्तों कि आपके इरेक्शन को हम एक शॉट से कैसे ठीक कर सकते हैं? एक शॉट से ठीक करने का अर्थ ये है कि कई बार जैसे साइकोलॉजिकल कारणों से जिनको Erectile Dysfunction होता है, हम उनको पेनिस में इंजेक्शन दे देते हैं और उनको बहुत अच्छा इरेक्शन हो जाता है। तो एक तरह से उनको कॉन्फिडेंस आ जाता है कि यस, हम लोगों में इरेक्शन हो सकता है। तो एक शॉट से ये संभव है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक केस में हम एक शॉट देंगे और वो ठीक हो जाएगा। लेकिन ये एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और कॉस्ट इफ़ेक्टिव तरीका है जिससे आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगा, एक नई चीज़ के बारे में पता लगेगा। हम लोग इसको काफ़ी समय से इस्तेमाल कर रहे हैं अपने मरीज़ों में और अभी तक हमें इस तरह की कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ा। कुछ लोगों को प्रियापिज्म ज़रूर हुआ है, उनका ट्रीटमेंट बिल्कुल आसानी से हो जाता है अगर आप समय रहते आ जाएं तो। तो यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक बटन को स्मैश कीजिए और ज़रूर इसको दूसरों के पास भी भेजिए ताकि सब लोगों को नई नई जानकारी मिल सके। Thank you.